प्यारे बच्चों, नौवीं कक्षा के गणित के फर्स्ट चैप्टर संख्या पद्धति के तीसरे दिन की लाइव क्लास में आपका स्वागत है। आज की हमारी लाइव क्लास का जो मुख्य टॉपिक रहेगा वो है वास्तविक संख्याएं और उनके दशमलव प्रसार। ये टॉपिक जो है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। तो जैसा कि हम जानते हैं कि वास्तविक संख्याएं जो है इसमें दो प्रकार की संख्याएं होती है। कौन कौन सी? एक तो परिमेय संख्याएं, कौन सी? परिमेय संख्याएं, और दूसरी होती है अपरिमेय संख्याएं। तो देखिए कि वास्तविक संख्याओं के दशमलव प्रसार की अगर हम बात करें तो हम बात करेंगे परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार की और अपरिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार की। तो एक तो हम इन संख्याओं का दशमलव प्रसार जो है देखेंगे कि परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रकार किस किस प्रकार का हो सकता है और अपरिमेय संख्याओं का दशमलव प्रकार जो है प्रसार जो है वो किस प्रकार का होता है। तो अगर आप लोगों के पास मेरी आवाज़ सही आ रही हो तो एक बार यस करके कमेंट कीजिएगा, उसके बाद मैं आगे स्टार्ट करता हूँ। क्या आपको वीडियो क्वालिटी और आवाज़ दोनों चीज़ें सही नज़र आ रही है? तो मेरे हिसाब से बिल्कुल सही चल रहा है। तो आग यस, बिल्कुल आपका कमेंट आ रहा है मेरे पास। तो आइए मैं अभी आगे हमारे टॉपिक की शुरुआत करता हूँ कि जैसे मैंने आपको बताया कि वास्तविक संख्याओं का दशमलव प्रसार अगर हम पढ़ें तो इसका मतलब है कि हमें परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार किस किस रूप का होता है ये पढ़ना पड़ेगा और अपरिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार जो है किस रूप का होता है हम इसकी जानकारी प्राप्त करेंगे। और इसके अलावा इसी टॉपिक के अंतर्गत हम बहुत ही जो आपकी बुक में के NCERT बुक में जो क्वेश्चन दे रखे हैं जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है उन क्वेश्चंस को पढ़ेंगे। इसके अलावा मैं आपको कुछ शॉर्टकट मेथड भी करवाऊंगा।
जो आपको एनटीएससी या ओलंपियाड वगैरह की तैयारी के लिए जो है आपको बहुत ही काम आएंगे। और ये आपको ऐसे शॉर्टकट हैं जो आपको यूट्यूब वगैरह पे कहीं आपको जल्दी से नहीं मिलेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं हम। सबसे पहले तो हम दशमलव प्रसार का अर्थ समझते हैं कि दशमलव प्रसार होता क्या है। अब जैसे मान लीजिए कि हमारे पास एक कोई प्रमेय संख्या ले लेता हूँ मैं, फॉर एग्जांपल मैंने ले लिया तैंतीस बटे आठ। तैंतीस बटे आठ मेरे पास एक कोई प्रमेय संख्या है और तो यहाँ पर देखिए तैंतीस बटे आठ एक कोई प्रमेय संख्या है, तो इसका मतलब मैं तैंतीस को अगर आठ से भाग दूँ, तैंतीस को आठ से भाग दूँ तो आठ सौ के बत्तीस, शेष कितना बचेगा एक। अब यहाँ पर मैंने दशमलव लगाया, ज़ीरो लगाई और वो ज़ीरो उतार ली, तो यहाँ दशमलव लगाया, इसका मतलब मुझे यहाँ भी लगाना पड़ेगा आठ एकम आठ, फिर शेष बच गया दो, फिर ऊपर ज़ीरो लगा करके हम ज़ीरो उतार लेते हैं, आठ दूनी सोलह, फिर चार शेष बच गया, फिर ऊपर ज़ीरो लगाई, फिर हमने ज़ीरो उतार ली, आठ पाँच चालीस। ठीक, तो इस तरह से तैंतीस बटे आठ को हम लिख सकते हैं चार दशमलव एक दो पाँच। तो ये चार दशमलव एक दो पाँच क्या है, ये तैंतीस बटे आठ का दशमलव प्रसार है। तो यहाँ से मैंने आपको दशमलव प्रसार का अर्थ बताया कि दशमलव प्रसार जो है वो क्या होता है। ठीक, तो एक बार मैं आपके कमेंट्स ऑन कर लेता हूँ, उसके बाद जो है आगे बताता हूँ आपको। हाँ जी, आगे देखिएगा कि हम बात कर रहे थे प्रमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार की। अब जैसे एक तो ये दशमलव प्रसार देखिए कि ये एक दो तीन डिजिट के बाद समाप्त हो गया। ठीक, जो ऐसे कुछ अंकों के बाद समाप्त हो जाए ऐसा दशमलव प्रसार कहलाता है शांत दशमलव प्रसार। कैसा दशमलव प्रसार कहलाता है? शांत दशमलव प्रसार। इसको इंग्लिश में बोलते हैं टर्मिनेटिंग।
ठीक। और इसके अलावा कुछ ऐसी संख्याएं होती हैं कि जैसे अगर हम बात करें एक बटे तीन की, अगर मैं एक को तीन से भाग दूं, एक को तीन से भाग दूं तो यहाँ पे मुझे पहले पॉइंट लगाना पड़ेगा, तो यहाँ पर भी हम पहले पॉइंट लगा देते हैं, तीन तीन नौ, दस में से नौ गए एक, फिर ऊपर ज़ीरो लगा करके ज़ीरो उतारेंगे। अब देखिए इसमें इसी तरह से हम चलते जाएंगे, हर बार शेष वही रिपीट होता जाएगा और भागफल भी में भी वही डिजिट जो है रिपीट होता जाएगा। तो इसी तरह से ये कभी ख़त्म नहीं होगा। तो अगर हम कहें कि एक बटे तीन, एक बटे तीन बराबर ज़ीरो दशमलव तीन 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 और ऐसे तीन बिंदियाँ लगा के छोड़ देते हैं, इसका मतलब ये आगे कभी ख़त्म होने वाला नहीं है। तो इस टाइप का जो दशमलव प्रसार है इसको हम बोलते हैं अनवसानी। कैसा बोलते हैं? अनवसानी दशमलव प्रसार। लेकिन अनवसानी तो है, ये ख़त्म नहीं होने वाला, लेकिन साथ में एक इसकी खास बात भी है कि ये रिपीट भी हो रहा है, यानी इसमें आवृत्ति भी हो रही है। ठीक, तो इस टाइप का जो दशमलव प्रसार है उसको हम बोलते हैं अनवसानी आवृत्ति। तो यहाँ से परिमेय संख्याओं का, अगर हम परिमेय संख्याओं की बात करें, परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार अगर इसकी बात करें तो ये दो टाइप का हमने पढ़ लिया था कि जैसे एक तो मैंने अभी यहाँ पर बताया आपको कि जो पॉइंट के जो पॉइंट के कुछ डिजिट के बाद में ख़त्म हो जाए, जो इस तरह से ख़त्म हो जाता है वो शांत दशमलव प्रसार होता है, और जो इस तरह से चलता रहे वो अशांत भी कह देते हैं, अनवसानी भी कह देते हैं, अशांत आवृत्ति या अनवसानी आवृत्ति। तो परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार दो तरह का होता है, एक तो शांत और एक अनवसानी। अनवसानी के साथ साथ क्या रिपीट हो रहा है तो हम कहेंगे आवृत्ति। इसको आप अशांत आवृत्ति भी कह सकते हो। ठीक, तो ये याद रखना आपने कि परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार दो तरह का हो सकता है, या तो शांत हो सकता है या अशांत अनावृत्ति हो सकता है। जबकि अगर हम बात करते हैं अप्रमेय संख्याओं की, किसकी बात करें हम? अप्रमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार।
अप्रमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार। तो अगर मैं बात करूं वर्गमूल दो की, वर्गमूल दो का जो दशमलव प्रसार है वो एक दशमलव चार एक चार दो एक तीन पाँच छः दो एक तीन पाँच छः दो तीन सात तीन जीरो दो तीन सात तीन जीरो, इस तरह से जो है ये चलता जाएगा। अब इसकी खास बात क्या है कि ना तो ये कभी ख़त्म होगा और न ही इसमें से कुछ रिपीट होगा। ठीक, जब ये ख़त्म नहीं हो रहा तो इसको बोलते हैं हम अनवसानी। क्या बोलेंगे? अनवसानी। और जब इसमें कोई आवृत्ति भी नहीं हो रही तो ये अनावृत्ति होता है, अनावृत्ति। ठीक, तो अप्रमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार सिर्फ एक ही तरह का होता है, अनवसानी अनावृत्ति। और जबकि प्रमेय संख्याओं का जो दशमलव प्रसार है वो दो तरह का हो सकता है, एक तो शांत और दूसरा अशांत आवृत्ति। तो कुल मिलाकर के अगर हम बात करें कि वास्तविक संख्याओं का दशमलव प्रसार, वास्तविक संख्याओं में हमने पढ़ा प्रमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार और अप्रमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार। ठीक, तो अब जैसे हमें कोई भी एक संख्या दे दी जाए और आपसे पूछ लिया जाए कि इसका दशमलव प्रसार कैसा है। फॉर एग्जांपल आपको तीन बटे तेरह का दशमलव प्रसार पूछ लिया जाए तो आप क्या करोगे, तीन को तेरह से भाग दोगे, तीन को तेरह से भाग दोगे तो यहाँ पर पॉइंट लगाया तो तेरह तीय सॉरी तेरह दूनी छब्बीस, और शुरू में पॉइंट लग गया तो यहाँ पर भी पॉइंट से शुरुआत होगी तो यहाँ पर बचेगा आपके पास चार, तो फिर ऊपर ज़ीरो लगा करके आप ज़ीरो उतार सकते हैं। तो तेरह तीय उनतालीस, फिर एक बच गया, फिर ऊपर ज़ीरो लगाइए और फिर इसमें कम रह गया, फिर एक और ज़ीरो लगानी पड़ेगी। अब तेरह सात इक्यानवे, अब यहाँ से घटेगा तो बचेगा नौ, फिर एक ज़ीरो लगाई, एक उतार ली, और तेरह छिके अठहत्तर, फिर दो, फिर एक ज़ीरो लगाई, ज़ीरो उतार ली और तेरह छः अठहत्तर और यहाँ से एक और बच गया और तेरह नी में एक सौ सत्रह, फिर बच गया तीन। अब देखो शेष फिर से रिपीट हो गया, इसमें शेष जो तीन से चले थे तीन ही यहाँ पर शेष बच गया है। तो इसका मतलब आगे फिर यही चीज़ जो इतनी इतनी थी ये रिपीट होती जाएगी। दो तीन जीरो सात छः नौ, दो तीन सात, दो तीन जीरो सात छः नौ, ये चीज़ जो है रिपीट होते जाएगी। तो तीन बटे तेरह का जो दशमलव प्रसार है वो जीरो दशमलव दो तीन जीरो सात छः नौ और इसके ऊपर हम लगा देते हैं इस तरह से बार। बार लगाने का मतलब यही चीज़ जो है बार बार रिपीट हो रही है। इसी तरह से आप एक बटे ग्यारह का दशमलव प्रसार भी ज्ञात कर सकते हैं। तो अब जो है आपका प्रश्नावली NCERT बुक की जो प्रश्नावली है एक दशमलव तीन, उसका हम एक क्वेश्चन ट्राई करते हैं। तो वो क्वेश्चन मैं एक बार यहाँ पर कॉपी कर देता हूँ, जस्ट एक मिनट का समय लगेगा मुझे। हाँ तो देखिए आपके सामने एक क्वेश्चन आ गया है। अगर हम बात करें इस क्वेश्चन की तो इसमें से देखिए कहता है निम्नलिखित भिन्नों को दशमलव के रूप में लिखिए और बताइए कि प्रत्येक का दशमलव प्रसार किस प्रकार का है। तो देखिए आप ऊपर वाले को नीचे वाले से भाग दे दें। पहला तो छत्तीस बटे सौ है, इसको तो आप सीधा ही कर सकते हो कि जैसे छोटी क्लासों में कहते हो जीरो की सीध में छः और इस जीरो की सीध में तीन और एक की सीध में हम क्या करते हैं दशमलव लगाते हैं तो जीरो दशमलव तीन छः। तो ये देखिए दो दशमलव के बाद ख़त्म हो गया, तो इसका दशमलव प्रसार कैसा होगा, शांत दशमलव प्रसार होगा। और इसी तरह से अगर आप कहें बात करें एक बटे ग्यारह की, तो अगर हम बात करते हैं एक बटे ग्यारह की तो एक बटे ग्यारह को हम सोल्व करके देख लेते हैं। जब एक को आप ग्यारह से भाग दोगे तो यहाँ पर आप पॉइंट लगा दीजिए, पॉइंट लगाने के बाद ज़ीरो लगाने के बाद भी कम रहेगा तो एक ज़ीरो और लगानी पड़ेगी, ग्यारह में निन्यानवे, और फिर जो है यहाँ पे फिर शेष एक बच गया। देखिए शेष जहाँ से चले थे वहीं आगे, इसका मतलब आगे वही चीज़ रिपीट होती जाएगी इसमें, ठीक। ना यकीन हो तो इसको एक बार करके देख लीजिए, ग्यारह में निन्यानवे, ठीक, वही चीज़ आगे रिपीट होती जाएगी। तो कहने का मतलब ये है कि एक बटे ग्यारह बराबर आप ये लिख दीजिए ज़ीरो दशमलव ज़ीरो नौ ज़ीरो नौ आगे डैश डैश डैश। चाहे तो आप ऐसे लिख सकते हो या ज़ीरो दशमलव ज़ीरो नौ के ऊपर ऐसे बार लिख सकते हो। और इसका जो दशमलव प्रसार है वो अनवसानी आवृत्ति, ठीक। अब अगर हम इस पूरे क्वेश्चन पे नज़र डालें तो ये सारी क्या हैं, प्रमेय संख्या है, क्योंकि पी बाई क्यू का रूप है ये, पी बाई क्यू का रूप, सारा पी बाई क्यू का रूप है। तो इसका मतलब ये जो सभी संख्याएं हैं ये कैसी है, परिमेय संख्याएं हैं, परिमेय संख्याएं। तो परिमेय संख्याएं हैं तो इनका जो दशमलव प्रसार होगा या तो शांत होगा या अनवसानी अनावृत्ति होगा, सॉरी अनवसानी आवृत्ति होगा, दो ही हो सकता है, ठीक। अब मान लिया कि आपको एन टी एस सी में एक क्वेश्चन दे देते हैं, ठीक, और आपको ये चार ऑप्शन दे दिए, ए बी सी डी, मान लीजिए ये चार कर ए बी सी डी करके चार ऑप्शन हैं, ए बी सी डी, और आपसे ये पूछ लिया कि इनमें से किसका दशमलव प्रसार शांत है। तो यहाँ से तो जैसे आपने पहले कर रखा है तो ये कर लिया, अगर मान लिया ऑप्शन चौथे नंबर पे दें फिर आप सारे भाग करके देखें, और एन टी एस सी के पेपर में तो हमें एक मिनट में ये क्वेश्चन सॉल्व करना होता है। तो इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ कि कौन सी प्रमेय संख्या का दशमलव प्रसार शांत होता है और कौन सी दशमलव पर संख्या, कौन सी प्रमेय संख्या का दशमलव प्रसार जो है अनवसानी आवृत्ति होता है। ध्यान से देखिए ट्रिक कि जैसे यहाँ पर ये है छत्तीस बटे सौ, तो इसको पहले तो कट कर लीजिए जितने भी कट हो सकता है, चार पे कट जाएगा, चार नहीं में छत्तीस और पच्चीस सौ के सौ, ये आ गया नौ बटे पच्चीस। अब नौ बटे पच्चीस आने के बाद आपने क्या करना है कि नौ और पच्चीस के अभाज्य गुणनखंड बना लीजिए। पच्चीस के अभाज्य गुणनखंड बनाएंगे तो पाँच गुणा पाँच ऐसे करके बना लीजिए, अगर सीधा ना आता हो तो पाँच पाँच पच्चीस, ठीक।
अब देखिए, अगर अभाज्य गुणनखंडों में आए संख्या दो, सारी दो दो आ जाए या सारी पाँच पाँच आ जाए या दो और पाँच आ जाए तो तो उसका दशमलव प्रसार होगा शांत है। ठीक, अगर दो और पाँच के अलावा कोई और संख्या आ गई ना तो उसका यानी हर का ही करना आपने, किसका करना है, हर का दशमलव प्रसार, हर के गुणनखंड बनाने हैं और हर के गुणनखंडों को चेक करो कि अगर उसके गुणन अभाज्य गुणनखंडों में संख्या दो और पाँच आती है तो उसका दशमलव प्रसार तो होगा शांत है, और दो और पाँच के अलावा कोई और आ गई तो उसका दशमलव प्रसार होगा अनवसानी आवर्ती। जैसे मान लिया आपने इसका चेक करना चार सही एक बटे आठ का, किसका चेक करना है, चार सही एक बटे आठ का, इसका दशमलव प्रसार कैसा होगा, शांत होगा या अनवसानी आवर्ती होगा। आठ सौ के बत्तीस और एक तैंतीस बटे आठ है ये। तो आपने क्या करना है, पहले तो इसको देखो कट नहीं होता ये, अगर होता तो कर दो, नहीं होता तो देखो इसका क्या करेंगे, आठ के अभाज्य गुणनखंड बनाओ आप, दो सौ के आठ, दो दूनी चार, तो क्या है दो गुणा दो गुणा दो, सारे क्या क्या आ गए, दो दो आ गए। और मैंने क्या बताया था, अभाज्य गुणनखंडों में चाहे तो सारे दो आ जाए, चाहे सारे पाँच आ जाए, चाहे कुछ दो और कुछ पाँच आ जाए, दो और पाँच के अलावा कुछ नहीं होना चाहिए। अगर सारे इस तरह के आते हैं तो इसका दशमलव प्रसार कैसा होगा, शांत दशमलव प्रसार होगा। और अब देखिए कि इसमें आपको दे रखा है तीन बटे तेरह, अगर तीन बटे तेरह का देखें अभाज्य गुणनखंडों में तेरह एकम तेरह, बस एक ही संख्या आएगी, दो और पाँच तो इसमें से आएंगे नहीं, दो और पाँच नहीं आएंगे तो इसका दशमलव प्रसार कैसा होगा, अनवसानी आवर्ती। दो बटे ग्यारह, हर के अभाज्य गुणनखंड बनाइए, ग्यारह एकम ग्यारह, दो और पाँच तो आने से रहे, इसलिए इसका दशमलव प्रसार भी क्या रहेगा, अनवसानी आवर्ती। एक बटे ग्यारह का दशमलव प्रसार भी क्या रहेगा, अनवसानी आवर्ती। अब चेक करते हैं तीन सौ उनतीस बटे चार सौ का, किसका चेक करते हैं, तीन सौ उनतीस बटे चार सौ का। चलो देखते हैं तीन सौ उनतीस बटे चार सौ का। अब देखो कट तो रहे नहीं, तो चार सौ के आपने क्या करने हैं, अभाज्य गुणनखंड करने हैं, दो दूनी चार, सौ, पचास और दो पच्चीस, पाँच पाँच पच्चीस। तो देखिए कि यहाँ पर चार सौ के अभाज्य गुणनखंडों में दो आ गया, एक दो तीन चार बार, दो आ गया, एक दो तीन और चार बार, और दो बार आ गया पाँच। ठीक, तो इसके अभाज्य गुणनखंडों में क्या आया, दो और पाँच आया है सिर्फ, तो इसका दशमलव प्रसार भी क्या होगा, शांत दशमलव प्रसार होगा। ठीक, तो <clears throat> तो ये थी एक शॉर्टकट ट्रिक जिसकी हेल्प से आप ये चेक कर सकते हैं कि किसी भी संख्या का जो दशमलव प्रसार है वो कैसा होगा, शांत हो गया अशांत आवृत्ति। तो ये तो अगर एमसीक्यू में अगर आपके पास आ जाता है तो आपने इस तरह की ट्रिक इस्तेमाल करनी कि इसको कट कर लो, ठीक, और नीचे वाले के अभाज्य गुणनखंड बनाओ और फिर वहाँ से आप चेक कर लीजिए। ठीक, बाकी आपको अभी 9th क्लास की जो बोर्ड परीक्षा है उसमें तो आपको भाग करके ही दिखाना पड़ेगा और भाग करके बा-, करने के बाद जो आपका उत्तर है उसको आप बता दीजिए कि ये शांत है या अशांत आवृत्ति कह दीजिए, उसको अनवसानी आवृत्ति कह दीजिए। ठीक, तो आगे हम देखते हैं कि जैसे एक क्वेश्चन मैं आपको और करवाता हूँ इसी आधार पर। लो जी, एक क्वेश्चन हम और ले आए हैं और ये कहता है कि बताइए कि ये आपका एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर 9 है। अब देखिए कितना आसान क्वेश्चन है ये कि बताइए कि निम्नलिखित संख्याओं में से कौन-कौन सी संख्याएँ परिमेय हैं और कौन-कौन सी संख्याएँ जो है वो अपरिमेय हैं। इनकी शक्ल देखते ही पता लग जाएगा। तो ये दो पहले पार्ट तो अपने कल के लेक्चर पर आधारित है कि जैसे वर्गमूल 23 है और 23 क्या है, एक अभाज्य संख्या है और मैंने आपको बताया था कि अभाज्य संख्या का वर्गमूल हमेशा ही क्या होता है, अपरिमेय संख्या होता है। ठीक, तो 23 तो क्या हो जाएगी, अपरिमेय संख्या हो जाएगी। ठीक, क्योंकि अभाज्य संख्याओं का जो वर्गमूल होता है वो अपरिमेय होता है। अब वर्गमूल 225 और 225 का वर्गमूल हम करते हैं तो क्या आता है, 15। और 15 क्या है, 15 को आप लिख सकते हो पंद्रह बटे एक, यानी पी बटे क्यू का रूप है ये, तो ये क्या हो जाएगी, परिमेय संख्या हो जाएगी।
ठीक, और कल के लेक्चर में मैंने आपको बताया था कहीं रूट देख कर आप उसको अप्रमेय चेप दो, उसका वर्गमूल करके देख लेना। ठीक, तो ये जो है आपके बोर्ड परीक्षा में एक एक अंक वाले क्वेश्चनों में पूछे जाएंगे नीचे ऑप्शन में दे करके। अब बात आती है आज के लेक्चर की थोड़ी सी प्रैक्टिस करने की। आपके पास है जीरो दशमलव तीन सात नौ छः, इसको आप प्रमेय कहोगे कि अप्रमेय कहोगे? इसको हम प्रमेय कहेंगे। क्यों कहेंगे भाई? इसको प्रमेय इसलिए कहेंगे कि इसको प्रमेय इसलिए कहेंगे क्योंकि इसका दशमलव प्रसार देखिए शांत है, चार के बाद ख़त्म हो गया। शांत दशमलव प्रसार वाली क्या होती है? प्रमेय होती है। अब मुझे ये बताओ, चौथा कमेंट करके सभी, मैं आपके कमेंट देख रहा हूँ अभी, सात दशमलव चार सात आठ फिर चार सात आठ और इसी तरह से डैश डैश डैश। ठीक है, मेरा मेरी नज़र आपके कमेंट्स पे है, फटाफट इनको बताइए। पप्पू कुमार सिंह सही बता रहे हैं, प्रमेय संख्या है। सौरभ यादव भी सही बता रहे हैं, प्रमेय है। और इसी तरह से जो है गौतम पटेल ने बताया कि अप्रमेय है, तो अप्रमेय नहीं है, ये प्रमेय संख्या है। मैं बताता हूँ क्यों है, क्योंकि देखिए कि चार सात आठ, चार सात आठ ये क्या है, बार बार रिपीट हो रही है, तो जिसमें इस तरह से रिपीट होता है वो प्रमेय ही होती है। ठीक, अप्रमेय में तो न तो ख़त्म होती न ही रिपीट होती, इस तरह से आवृत्ति नहीं होगी उसमें। तो जिसमें रिपीट हो जाए वो भी क्या होती है, प्रमेय होती है। ठीक, वो संख्या भी क्या होती है, प्रमेय संख्या होती है। ध्यान रखना इस बात को। अब चलो अगला बताओ। अब इस बार जब कमेंट करो ना तो ये लिख देना ऐसे, फिफ्थ, फिफ्थ के आगे बताना आपने। और ये मैं थोड़ा सा आपको बड़ा करके दिखाता हूँ यहाँ पर, ये लो जी, बताओ इसका क्या बनाओगे। One one zero one zero zero one zero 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 one zero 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 one और इसी तरह से आगे तक चलेगा। तो यहाँ से देखिएगा कि जो दशमलव प्रसार है, पहले तो वन ज़ीरो आया, फिर वन ज़ीरो ज़ीरो आया, फिर one zero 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 आया, फिर वन ज़ीरो ज़ीरो एक ज़ीरो और बढ़ गई। तो इसका मतलब, और पीछे तीन बिंदियाँ हैं, इसका मतलब ये है अनवसानी, ठीक। और ये देखिए रिपीट नहीं कहेंगे इसको, अगर सारा ऐसे one zero one zero one zero होता तो रिपीट होता, या वन ज़ीरो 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 यानी one double zero one double zero one double zero ऐसे होता तो तुम ये कह देते। लेकिन अब ये अनवसानी के साथ साथ अनावृत्ति भी है। क्या है? अनावृत्ति भी है। अनवसानी अनावृत्ति है तो ये क्या होगा? अप्रमेय होगा, इरेशनल होगा ये, ठीक। तो रविंद्र कुमार ने बिल्कुल सही बताया है, आदित्य जायसवाल ने अप्रमेय बिल्कुल सही बताया है। इसके अलावा जो है अमृता कुमारी, आशीष तिवारी, रविंद्र कुमार और मोहम्मद राकीम, जूली श्रीवास्तव, आपका सभी का आंसर बिल्कुल सही है। सत्यदीप शाह, आपका भी अप्रमेय बिल्कुल सही है। तो इस तरह से आप आज मेरा जो लक्ष्य है वो यही है कि आपको प्रमेय संख्या, प्रमेय और अप्रमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार की पहचान करवाना, ठीक। तो <clears throat> प्यारे बच्चों, आज के लेक्चर में मैं आपको इतना ही करवा पाऊँगा और कल जो है मैं आपको ये बताऊँगा कि अगर हमें, आज तो मैंने ये सिखाया कि जैसे मान लीजिए ये कोई संख्या दे रखी है, इसको दशमलव प्रसार कैसे बनाते हैं। कल मैं आपको एक बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन करवाऊंगा कि जैसे मान लिया आपको ये दे दिया सात दशमलव तीन सात पाँच, तीन सात पाँच, तीन सात पाँच, इस तरह से अगर कोई संख्या है तो इसको आप पी बाई क्यू के रूप में कैसे लिखोगे, और इसकी भी शॉर्टकट ट्रिक बताऊंगा, ठीक है। अब जैसे ये हमारे 9th क्लास के एग्जाम में आता तीन मार्क्स का क्वेश्चन, तो हमें लंबे मेथड से करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रहे हो, जैसे एन टी एस सी वगैरह का दे रहे हो, तो आपको तो ऐसी जो है इसके नीचे चार ऑप्शन मिलेंगे, और अगर आपको उस लंबे मेथड से करने लग जाओ तो कम से कम चार मिनट का समय तो लगे ही लगेगा। तो मैं आपको एक ऐसा शॉर्टकट मेथड इसका बताऊंगा कि आप जस्ट इसको, अ, लगभग बीस सेकंड से पहले पहले इसको पूरा का पूरा हल कर दोगे। तो तो अब देखिए कि <clears throat> आज का जो आपका होमवर्क है वो एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर नाइन है। ठीक, आपने ये दोनों सम करने हैं और जो मैंने आपको ये चीज़ें बताई है बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इनको आपने अच्छी तरह से एक बार हल करना है। कल जो है हम इस टाइप के जो क्वेश्चन करेंगे, इसके अलावा दो प्रमेय संख्याओं के बीच में अपरिमित रूप से अनेक अप्रमेय संख्याएँ हो सकती हैं और दो प्रमेय संख्याओं के बीच में अपरिमित रूप से प्रमेय संख्याएँ भी हो सकती है। तो दो दो प्रमेय संख्याओं के बीच में अगर मान लिया आपको कह दे कि पाँच अप्रमेय संख्याएँ लिखो तो वो लिखनी मैं आपको सिखाऊंगा। तो प्यारे बच्चों, आज मैं आपसे विदा लेता हूँ, अभी थोड़ा सा समय का अभाव है। और अगर किसी बच्चे को लाइव स्ट्रीमिंग सही नहीं दिखाई दे रही तो आपके ऊपर जो है यहाँ वीडियो में इस तरह से तीन बिंदियाँ होती है, वहाँ इन पे क्लिक करके और अपनी क्वालिटी जो है थोड़ी सी बढ़ा ले, लाइव स्ट्रीमिंग बिल्कुल आपको साफ दिखाई देगी। और इसके अलावा जो है आपने क्या करना है कि इसी लाइव स्ट्रीमिंग के डिस्क्रिप्शन में मैंने इस चैप्टर के वीडियो की playlist डाली है, ठीक है, वो playlist आप लोगों ने देखनी है, ठीक। और फिर कोई दिक्कत हो तो मुझे यहाँ पर कमेंट करके बताना, ठीक। और कल की लाइव क्लास के अंदर मैं आपको जो वीडियो में समझाई है उन चीज़ों के अलावा आपको कुछ शॉर्टकट तरीके, कुछ एमसीक्यूज़ ये और करवाऊँगा। तो आपने कल की लाइव क्लास ठीक इसी समय जो है मैं चार और साढ़े चार के बीच में आपको 9th क्लास की लाइव स्ट्रीमिंग शुरू कर दूंगा। आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब ना कर रखा हो तो कर लें। तो अभी मेरी दो मिनट के लिए नज़र आपके कमेंट्स पे रहेगी, तो एक बार आप अपने कमेंट्स दे सकते हैं, अपने सुझाव दे सकते हैं, ताकि अमृता कुमारी पूछ रहे हैं सर लाइव कब आओगे। देखिए अभी 9th क्लास का तो जैसे मैंने अभी समय बताया है कि चार और साढ़े चार के बीच का रहेगा, और दसवीं क्लास के लिए लाइव आज की लाइव क्लास जो साढ़े पाँच बजे का समय है। शिवम चौरसिया का भी यही क्वेश्चन है जो मैंने अभी आपको जवाब दिया है।
साइंस टेंथ क्लास की कंप्लीट करवाएंगे, अभी थोड़ा सा समय लगेगा उसमें, क्योंकि अभी छोटी क्लासेस के वीडियोस भी चल रहे हैं और लगभग मैं पाँच से सात वीडियोस डेली बना रहा हूँ। तो अभी फटाफट छोटी क्लासेस की रिकॉर्डिंग लगभग एक हफ्ते में ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद टेंथ साइंस और इलेवेंथ क्लास जो है वो रेगुलर शुरू करूँगा मैं। Sonu Kumar, you are good teacher, thank you भाई। और सतीश कुमार पूछ रहे हैं टेस्ट का टॉपर। टेस्ट मैंने टेंथ क्लास का लिया था और अभी जब टेंथ क्लास के भी लाइव स्ट्रीमिंग होगी तो उसमें टॉपर घोषित किया जाएगा। तो प्यारे बच्चों, अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो कर लीजिएगा, और अपना जो भी कोई सुझाव हो, कोई प्रॉब्लम हो, कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा। Thank you, have a nice day.